अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Syed Abul Hassan और आप देख रहे हैं Property 365 का यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा DHA City Karachi के 300 गज़ के उन चार सेक्टर्स की जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से बेहतरीन हैं। DHA City Karachi के अंदर 300 गज़ के प्लॉट्स लिमिटेड सेक्टर्स के अंदर हैं। जैसा कि अगर हम 500 गज़ के प्लॉट्स को देखें तो सेक्टर टू से लेकर सेक्टर 17 तक तमाम ही सेक्टर्स के अंदर 500 गज़ के प्लॉट्स के ऑप्शन मौजूद हैं, लेकिन 300 गज़ में ऐसा नहीं है। 300 गज़ सिर्फ चंद सेक्टर्स हैं जिनके अंदर डीएचए ने दिए हैं। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर DHA City Karachi के अंदर एक स्टैंडर्ड साइज़ जो रेजिडेंशियल प्लॉट का है वो 500 गज़ का है। हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है DHA City Karachi का सेक्टर 14। सेक्टर 14 एक बहुत ही प्राइम लोकेशन का सेक्टर है DHA City Karachi का, और इसका एक और बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि सेक्टर 14 के अंदर डेवलपमेंट भी कंप्लीट हो चुकी है। सेक्टर 14 बी जिसमें 300 गज़ के प्लॉट्स हैं और डीएचए यहाँ पर पोजेशन भी दे चुका है। गेट से अगर सेक्टर 14 के डिस्टेंस की बात की जाए तो ये तकरीबन साढ़े पाँच से छः किलोमीटर के फासले पर है DHA City Karachi के मेन गेट से। इसी तरीके से अगर यहाँ पर प्राइसेस की बात की जाए तो इस वक्त की करंट मार्केट प्राइस यहाँ पर 60 लाख से लेके और 65 लाख तक जाती है। सेक्टर 14 का अनऑफिशियल मैप मार्केट में मौजूद है, लेकिन इसका ऑफिशियल मैप भी चंद ही दिनों में मार्केट में आ जाएगा और DHA City Karachi की वेबसाइट पर अवेलेबल होगा। सेक्टर 14 में इन्वेस्टमेंट करने का एक और बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि आने वाले दिनों में DHA City Karachi की तरफ से यहाँ पर बहुत सारे नए प्रोजेक्ट्स जो है वो अनाउंस होने जा रहे हैं, जिसमें कुछ अपार्टमेंट्स के प्रोजेक्ट्स हैं और कुछ जो है वो छोटे विलास के ऑप्शंस भी यहाँ पर आने वाले हैं। तो एक्टिविटी के हवाले से सेक्टर 14 के अंदर आगे चल के काफ़ी अच्छा रुझान हो जाएगा इन्वेस्टमेंट का। इसके बाद तीसरे नंबर पर हमारी लिस्ट में दो सेक्टर्स हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से। इसमें पहला है सेक्टर सिक्स डी और दूसरा है sector nine C. Sector six D और नाइन सी दोनों की लोकेशन ऑलमोस्ट सेम है। ये दोनों मेन गेट से तकरीबन तीन किलोमीटर के फासले पर हैं। ये दोनों ही येलो जोन के सेक्टर्स हैं। डेवलपमेंट का काम इस वक्त इनमें चल रहा है, लेकिन इनका एडवांटेज ये है कि ये गेट से करीब हैं। सेक्टर सिक्स डी के अंदर 300 गज़ के प्लॉट की प्राइस इस वक्त तकरीबन पैंसठ लाख के आसपास है और नाइन सी के अंदर प्लॉट की प्राइस तकरीबन 58 से लेकर 60 लाख रुपीस के आसपास है। सेक्टर सिक्स का भी अनऑफिशियल मैप मार्केट में मौजूद है, लेकिन नाइन सी का मैप मौजूद नहीं है। सेक्टर सिक्स में अगर आप प्लॉट लेते हैं तो उसकी आपको लोकेशन का आइडिया हो जाता है।
दूसरे नंबर पर हमारी लिस्ट में आता है DHA City Karachi का सेक्टर फोर। सेक्टर फोर बहुत ही प्राइम लोकेशन का सेक्टर है। उसकी वजह यह है कि इसके एक तरफ सेक्टर वन और टू हैं और दूसरी तरफ सेक्टर फाइव और सेवन है। अब इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसके इर्द गिर्द एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम इंटरचेंज से इसकी डिस्टेंस की बात करें तो ये तकरीबन कोई डेढ़ किलोमीटर के फासले पर है DHA City Karachi के मेन इंटरचेंज से। अगर आप कराची से जा रहे होंगे तो डेढ़ किलोमीटर पे इंटरचेंज के बाद सेक्टर फोर आ जाता है। ये येलो जोन का सेक्टर है। यहाँ पर डेवलपमेंट का काम इस वक्त चल रहा है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं कि काम इस वक्त यहाँ पर हो रहा है। यहाँ पर प्लॉट की प्राइस तकरीबन सत्तर लाख से शुरू होकर और पचहत्तर लाख तक जाती है इस वक्त की मार्केट में। सेक्टर फोर इन्वेस्टमेंट के हवाले से उन लोगों के लिए बहुत आइडियल है जो लोग एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और अच्छी लोकेशन पे प्लॉट परचेज़ करना चाहते हैं। जैसा जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इसकी लोकेशन बहुत ही आइडियल है इन्वेस्टमेंट पर्पस के हवाले से भी और फ्यूचर में कंस्ट्रक्शन के हवाले से भी। अब आ जाते हैं उस सेक्टर पर जो है हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर। हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर आता है sector two. Sector two DHA city Karachi का वो सेक्टर है जो इस वक्त सबसे ज़्यादा अच्छी लोकेशन का सेक्टर है। उसकी वजह यह है कि DHA City Karachi का इंटरचेंज बनने के बाद अब जो सेक्टर फ्रंट पे आ गया है वो सेक्टर वन और सेक्टर टू। सेक्टर वन में तो फार्म हाउसेज वगैरह बने हुए हैं और ए आर वाई लगूना है, लेकिन अगर आप प्लॉट परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको नियरेस्ट सेक्टर हाईवे से जो पड़ेगा इस वक्त वो है सेक्टर टू। सेक्टर टू के तीन सब सेक्टर्स के अंदर तीन सौ गज़ के प्लॉट्स हैं और एक सब सेक्टर में पाँच सौ गज़ के प्लॉट्स हैं। सेक्टर टू ए, बी और सी में तीन सौ गज़ के प्लॉट्स हैं और सेक्टर टू डी में पाँच सौ गज़ के प्लॉट्स हैं। अब अगर तीन सौ गज़ के प्लॉट्स की यहाँ पर बात की जाए तो एक तो ये बिल्कुल इंटरचेंज के साथ है, इंटर होते ही सबसे पहले सेक्टर टू आता है, तो लोकेशन वाइज ये सबसे अच्छा सेक्टर है DHA City Karachi का। इसी तरह ये सेक्टर उन लोगों के लिए भी आइडियल है जो लोग प्लॉट परचेज़ करके थोड़े अरसे तक कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं यहाँ पर घर की, क्योंकि तीन सौ गज़ के प्लॉट की प्राइस यहाँ पर इस वक्त तकरीबन पचासी लाख से लेके नब्बे लाख तक जाती है लोकेशन वाइज। याद रहे यहाँ पर प्लॉट परचेज़ करने से पहले आप एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि सेक्टर टू के अंदर हाइट और डिप्रेशन वाली लोकेशंस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो आप प्लॉट परचेज़ करते वक्त इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि आप मुनासिब लोकेशन का प्लॉट लें। ऐसा ना हो कि आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन वाली जगह पर प्लॉट परचेज़ कर लें और बाद में जब आप ऑन साइट देखें और मार्केट में जब लोकेशंस का आइडिया हो जाएगा लोगों को तो फिर वो प्लॉट की वैल्यूज़ कम हो जाती हैं। इसके लिए मैं आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट कर सकता हूँ क्योंकि सेक्टर DHA City Karachi के अंदर इस वक्त हमें तकरीबन तमाम सेक्टर्स की हाइट और डिप्रेशन वाली लोकेशंस का कंप्लीट आइडिया है, तो इसके लिए आप हमसे राब्ता भी कर सकते हैं प्लॉट्स की बाइंग सेलिंग के हवाले से।
वेल व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी और आपको इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने में काफ़ी आसानी होगी। अगर आप DHA City Karachi के अंदर बाइंग सेलिंग के हवाले से इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। ये नंबर WhatsApp पर भी मौजूद है। Thank you so much for watching the video. अल्लाह हाफिज़।